नमस्कार दोस्तों आप देखने हैं टेकनिकल सागर यूटिब चैनल मेरा नाम है अभिशिक सागर और आज हम बात करने वाले हैं बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक के उपर कि DDR 5 और DDR3 रैंड क्या होते हैं DDR 5 और DDR3 ग्राफिक कार्ड्स क्या होते हैं कौनसे पस्ट होते हैं कौनसे सस्ते होते हैं कौनसे महँंगे होते हैं आपको कौन सा लेना चाहिए यह जो कन्फीजन है लोगों के बीच में यह हम थ eruption आज और करेंग interessante तो मेरे दोस्त थे तो एक के पास था DDR5 का 512MB का graphic card एक के पास था DDR3 का 2GB का graphic card ठीक है लेकिन जो 2GB वाला graphic card था जिसके पास DDR3 वाला उसके उसमें computer में lag करता था game अटकता था वही गीम 512 MB वाले ग्राफिक कार्ड में स्मूदली चलता था ऐसा क्यों तो लोग आप जब भी आप ग्राफिक कार्ड खरीदने जाओगे तो आपसे वह पुछेगा दुकान दा DDR3 दिखाऊं, DDR2 दिखाऊं, DDR5 दिखाऊं, DDR4 नहीं बोलेगा क्योंकि DDR4 आया ही नहीं है यह टेकनोलोजी इतनी फास्ट जा रही है कि भाई यह तो बीच की जो है उन्हें छोड़ी देते हैं एक और फैक्ट आपको बताता हूं इंट्रस्टिंग नोकिया का कोई भी फोन 4 न बीका है लेकिन वह फास्ट है DDR3 2 GB का है ग्राफिक कार्ड लेकिन फिर भी वह स्लो है ऐसा क्यों अब जिन लोगों को यह भी नहीं पता देखो हर तरह के लोग देखने वाले मेरे चानल सबको मेरे को साथ लेके चलना है ठीक है तो प्लीज आप मुझे माफ कर देना लेकिन ग्राफिक कार्ड एक प्रोसेसिंग यूनिट होती है कार्ड नहीं होता है वो एक Player कंपोनेंट लगे होते हैं ओने वह एक इसکे अंदर प्रोसेसिंग नहीं चाहता है तों आब गेम अगर आप बहुत अच्छा कहलना चाहते हो तो उसकी चिप अलग होती है जिसक ग्राफिक काड कहते हैं वो आपके कंप्यूटर में ऐसे करके लग जाती है उसे फैन होते है अर अंदर छोड़ी छोटी मशीन होती है माइक्रोचीप है तो उससे क्या होता है आपका जो ग्राफिक्स की परफॉरमेंस आपको जो गेम है वो fast चलते हैं, क्योंकि graphics और game खेलने के लिए भी load पड़ता है computer पे, वो load computer का processor ना लेकर graphic card ले लेता है, जो कि एक अलग processor होता है game खेलने के लिए, ठीक है, तो जो लोग game के ज्यादा शौकिन होते हैं, वो एक अलग processing unit, एक अलग processor लगा लेते हैं, अपने computer को दो दिमाग द अब फिर से हम अपने सवाल पर आ जाते हैं, कि DDR5 कम memory का है, फिर भी fast है, DDR3 ज्यादा memory का है, 2 GB का है, फिर भी slow है, क्यों? देखिए, जो memory है, 2 GB, 1 GB, 500 MB, ये इसकी capacity है, कि ये कितना data hold कर सकता है, राइट? और DDR3 और DDR5, ये उसकी speed है, कि data कितनी जल्दी जा सकता है, अब data कितनी, अगर उसकी capacity कितनी भी हो, अगर data धीरे जा रहा है, तो जाहिर सी बात है, कि उसकी speed धीरे होगी, समझे मेरी बाता, अब data ही जा नहीं पा रहा है, कोई एक pump है, जो कि पानी फैंकता है, अब pump में यह पानी धीरे जा रहा है, तो वो कैसे तेज फैंक देगा, जब data ही उसमें slow जा रहा है DDR3 में, तो वो कितनी भी memory का हो, 2GB हो, 4GB हो, 8GB हो, वो बैचारा धीरे ही तो transfer करेगा, क्योंकि उसको input ही धीरे मिल रहा है, उसकी speed ही नहीं है, data तेज करने की, दूसरी तरफ, DDR5 की जो technology ह है, double data rate जो है, वो बहुत fast है, almost DDR3 से double है, तो यहाँ अगर कम data भी आ रहा है, लेकिन वो fast आ रहा है, 512 MB है, लेकिन वहाँ से जो data आ जा जा रहा है, समझे मेरी बात आप, वो एक ऐसा pipe है, जिसके थूरू पानी, वो पतला pipe है, जिसके थूरू पानी बहुत fast जा रहा है, प कोई मोटा pipe है, जिसके पानी धीरे जा रहा है, तो टप टप कर गए रहा है, समझे आप मेरी बात, तो यह फर्क नहीं पड़ता कि आपकी कितनी capacity है, यह फर्क पड़ता है कि आप data को कितना fast transfer कर सकते हैं, जितनी ज्यादा latest technology होगी, उतना fast data transfer होगा, और यह चीज सिर्फ ग पताते हैं, capacity जो उतना store कर सकती हो अलग चीज है, वो ज्यादा होना अची बात है, लेकिन उसकी speed भी ज्यादा होनी चीए, तब ही वो उस capacity को utilize कर पाएगा, मेरी बात आप समझे, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कितने gb का 8gb कभी है, और ddr2 आपका graphic card है तो slow चलेग अब आप उससे tackle कर सकते हैं, उससे बोल सकते हैं, कि मुझे सिर्फ ddr5 ही दिखाना, चाहे 1gb का ही हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, या अगर जिसने वीडियो नहीं दिखी हो बोलेगा, मेरे को सिर्फ 8gb का graphic card दिखाओ, ddr3 हो, ddr2 हो, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, म मैं नहीं वीडियो डालूँगा, आपको नोटिक्वेशन मिल जाएगा, और आपकी कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी, मैं इस चैनल पर technology, cyber security और ethical hacking और सारी बहुत सारी technology related चीज़े लेकर आता रहता हूँ, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, thank you so much and good bye. झाल झाल झाल